हेलो एवरिवन गूड मॉर्निंग कैसे हैं आप सब तो चलिए आज हम आपनों के साथ सेर करेंगे फूल गोभी की रेश्पी जो बहुत ही हेल्दी और टेस्टी बनता है तो यहां पर हम एक ताजा फ्रेस फूल गोभी ले लिये हैं और इसे हम छोटे छोटे टुकडों में क कर लेंगे और आज हम फूल गोभी का कोपता बनाएंगे जो बहुत ही टेस्टी बनता है और खास करके ठंडी का मौसम में फूल गोभी एकदम से ताजा फ्रेस मिलता है तो कोपता बनाना तो बनता है बहुत ही डिलिसियस फुल गोभी का कोपता बनकर तयार होता है तो चलिए बनाने के प्रोसेस में चलते हैं तो देखिए यहाँ पर हम अच्छे से वास कर लेंगे तीन चार पानी से और पहले हम इसको ठंधा पानी से धोएंगे उसके बाद हम क्या करेंगे इसमें गरम पानी हम इसमें डाल लेंगे और अच्छे से वास कर लेंगे देखिए अच्छे से वास करने के बाद इसे हम पानी को निधार लेंगे अब हम क्या करेंगे कदू कस करेंगे तो देखेंगे कि इसमें दो तीन तरह का है तो इसमें थोड़ा बड़ा वाला जो है जाली उस से हम करेंगे जाए तो आप छोटा वाला से भी कर सकते हैं बट इसे हम बड़ा वाला से इसे कस लिए हैं देखिए ऐसे हमें कस कर तयार कर लेना है देखिए अब हम इसमें बारी कटा हुआ प्याज डालेंगे हरी मिर्च डालेंगे अद्रक और लहसन का कट करके डालेंगे धनिया पत्ता और यहां पर हम काली मिर्च का पाउडर हल्दी पाउडर गरम मसाला और शबी को मिक्स कर लेंगे यहां पर कास्मेरी लाल मिर्च एड कीये हैं एक चमच और यहां पर हम बेशन लेंगे तो एक छोटी कटोरी बेसन था उसमें से हम थोड़ा सा डाले हैं उसके पाथ से हम देखेंगे कि इसमें और कितना लगेगा और स्वाद के नुसार इसमें नमक एड़ किये हैं अब हम यहां पर मिक्स करेंगे तो यहां पर अभी हम पानी का इस्तेमाल नहीं किये हैं यहां पर हम नमक डाल कर ऐसे मिक्स करेंगे न तो अपने आप इसमें से पानी होता है किरिलीज होता है और बैडिंग अच्छा बनने लगता है देखिए इसमें से और थोड़ा सा हम बे औरत के नुसार ही हमें बेशन लेना है देखिए यहां पर हम ऐसे राउंड राउंड करके देखेंगे तो यह पिल्कूल इसका बाइंडिंग अच्छा बन रहा है गोल गोल कोपते बन रहे हैं तो अब हम गैस के तरफ चलते हैं तो गैस अन करके तेल अच्छे से गर्म हो करेंगे और कोपता को हम तल लेंगे अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज लाइक सेर और सच्क्राइब कर दीजिए और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए और बेल आइकन भी प्रेश कर दीजिएगा ताकि जो भी नोटिफिकेशन आए आप लोग के पास ज तल लेंगे देखिए यह बिल्कुल हो चुका है अब इसे हम निकाल लेते हैं जो अगला पैज था उसे भी हम तल लेंगे सारे कुपतों को ऐसे ही हमें तल लेना है आप ऐसे फूल वोभी का कुपता भी बना कर धनिया पत्ती के चटनी के साथ सौस के साथ खा सकते हैं बहुत ही टेस्टी लगता है और बहुत ही उपर से क्रंची और अंदर से सौफ्ट होता है बहुत ही अच्छा लगता है देखिए सारे कुपता हमारा जो है तलकर रेडी हो चुका है अब हम आगे के प्रोसेस में चलते हैं तो यहां पर हम तेल डाल कर इसमें जीरा, लॉंग, इलाइची और डालचीनी डाल कर प्याज और टमाटर को हम भून लेंगे और थोड़ा सा इसमें 8-10 काजू डाले हैं और 2 मिर्श डाले हैं इसको मिडियम टू लो फ्लेम पे पकने देंगे बाद में इसे हम पिवरी बनाएंगे देखिए अहां पर हम थोड़ा सा इसमें नमक अड़ किये हैं ताकि टमाटर जो है और प्याज सौफ्ट हो जाए देखिए बिलकुल यह पक चुका है अब हम एक मिक्सी जार लेंगे और उसमें इसको डाल कर 2-3 चमच जितना पाने डाल कर इसको प्यूरी बना लेंगे देखिए कुछी इस तरीके से हमें प्यूरी बना लेना है अब हम गैस के तरफ चलते हैं तो यहां पर हम एड़ किये हैं तेल और उसमें हम डाले हैं तेजपत्ता, जीरा, हरी मिर्च बीच से कट करकर अड़ किये हैं और ये थोड़ा सा चटक जाए उसके पाद हम इसमें जो प्यूरी बना कर रखे थे ना उसको डाल लेंगे पहले हम मसाला इसमें नहीं डाले हैं ये थोड़ा हम अलग प्रोसेस से बना रहे हैं इसको प्यूरी को डाल कर उसके पाद हम इसमें मसाला एड़ करेंगे साथ ही सब एक साथ ही डाल कर हम फूनेंगे तो देखिए यहां पर हम हल्दी पावडर ले लिए हैं धनियां पावडर थोड़ा सा आधी चमच इतना काली मिर्च और जीरा का पावडर और यहां पर है गरम मसाला सभी को हम एक ही बार medium to low flame पे धीरे धीरे इसे हम पकाएंगे तो हमारा जो कोपता बनेगा बहुत ही टेश्टी बनेगा पहले भी मसाला भून कर तेल में हम बाद में प्यूरी को एड़ कर सकते थे बट यहाँ पर हम एक साथ ही किये हैं और यहाँ पर हम ले लिए हैं कास्मीरी लाल मिर्च एक बड़ा चमच इससे कलर बहुत ही मस दाता है और देखिए बहुत ही अच्छे से इसको हम भूनेंगे ताकि इसका बिल्कूल टेस्ट अच्छा आया है और इस बात का ध्यान रखिएगा कि मेडियम टू लोग लेम पे ही हमें मसाला को पकाना है देखिए इसमें से पैन जो है तेल को छोड़ दिया है तेल इसमें से रिल जरुद के नुसार पानी एड़ करेंगे तो देखिए यहां पर हम एक कोटोरी जितना पानी एड़ किये हैं थोड़ा सा पानी इसमें और जाएगा और इसको हम पकाएंगे तो यहां एक उबाल आ चुका है और इसमें हम नमक डालेंगे तो श्वाद के नुसार एक चोटी चमच हम नमक डालेंगे क्योंकि नमक हम पहले भी यूज किये हैं जैसे कोपता में भी डाले थे और टमाटर और प्याज पकातिस में भी डाले थे तो स्वाद के अनुसारे यहां पर हम नमक एड़ कर देंगे और मसाला अच्छे से पक चुका है अब इसमें हम कोपतो को एक एक करके डालते जाएंगे तो देखिए अब हम क्या करेंगे इसको अलट पलट लेंगे अच्छे से ताकि कोपता बिल्कुल अपना जो ग्रेवी है जो इसमें अब्जॉर्ब हो जाए और अच्छे से इसमें मिल जाए देखिए इसको अलट पलट लेना है अच्छे से अब हम इसमें एड करेंगे कटा हुआ भारी धनिया पत्ता अब इसमें हम डालेंगे कसूरी मेथी जो बहुत ही स्वाद इसका लगाता है और टेश्टी लगता है तो बस कुपता बन कर तयार है इसको अब हम धांक देंगे और बस सर्व करेंगे एक-दो मिनट बाद है तो एक अब बावल में हम इससे सर्व कर रहे हैं तो देखिए कलर बिल्कुल ही मस्त आया है और खाने में भी बहुत ही लाजवाब लगता है तेस्टी बनता है तो मेरे बताये गए नुसार से एक बार फूल गोवी का कुपता जरूर बनाईएगा और कमेंट करके जरूर नुक बतायेगा थैंक्स फूर वाचिंग टेक केर बाबाई